प्रेसी के साथ इस वक्की बड़ी खबर आपको बता दे इस वक्की बड़ी खबर श्रॉप्था केस में आरोपी आफताप का बड़ा कुबूल नामा आरोपी आफताप ने कोट में कुबूल किया जोर मजज के सामने आफताप बोला घुस्से में क्या कतल मैंने जोक किया वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये कोट में हुई पेश्री दिल्ली की साकेत कोट ने आफताप की हिरासत बढ़ाई कोट ने आरोपी आफताप की हिरासत चार दन बढ़ाई बड़ी कबर आपको बता रहा है श्रद्धा मटर केस में बड़ा खुलासा आरोपी आफ़ताब ने किया है चुले इस कबर पे जादा जुआनकारी देने के लिए हमारे साथ असोसियेट एडिटर दिल्ली से ताहिर सेफी जुड़ चुकिया है जाहिर जी श्रद्धा मटर केस में आरोपी आफ़ताब ने बड़ा खुलासा किया है लगातार जो है पूछताच उससे जारी थी और लगातार वो जो है पुलिस को जुमले दे रहा था जूटी बाते बता रहा था कन्फ्यूस कर रहा था और आज बड़ा कुबूल नामा किय है क्या कहेंगे आप पूलिस नार्को टेस्ट और फोलिग्राम टेस्ट की तैयारी कर रही है तकि आफ़ताब से पूरे मामले की जानकारी की जाते हैं। पुलिस पूरे मामले पर अप जादा पुषी के लिए कि लिए जिस तरीके प्टाप के दौरा पुलिस को बताया जा रहा था पुलिस जब आप अफ़ाफ से जो हैं बात किया चाहिए तो बताया रहा हूं कि आपव निग्लीज में जो उस से बात करते हुए उन सवालों का ज तक पुरे मामले की जाज की जा सके यानिकी साथ है कि लगातार पोलिस को गुम्राव करता हुआ नजराएं था हाला कि पुलिस पेले इस मामले में जो अलग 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 जम्शेश हैं उनको बढश है अच कर चुकी और पौरण सिक जाज के लिए रह जा गया है ताथी जो मिर्टे का सद्धा है उसके पिता लिया गया है ताकि पूरे मामले की जाच की जा सके यानि कि साथ है कि लगातार पुलिस एक-एक कदम चुन-चुन करा आगे बढ़ रही है और आफटाप जिस तरीके से सद्धा का मड़ पिया था उसके एक-एक सबूत को जो है जुटाने का कारिक सुरू कर दिया गया है जी बिलकुल अफटाप की द्वारा गुम्रहा करने का सिलसिला तो काफी दिनों से था क्योंकि हर बात में वो कई ना कई नई स्टोरी बता देता था नई कहानी पुलिस को बता के वो गुम्रह कर रहा था और यहां तक की सवाल तो यह भी हो गए थे क्या वाग गई उसने यह सब किया है नहीं क्योंकि रोज अलग अलग नहीं कहानिया बता था अब क्या हो सकता है चार दिन की जो हिरासत बड़ा दी है उसमें क्या कुछ बाते निकल कर सामने आ सकती है नार्कोटेक्स के लिए क्या क्योंकि नार्कोटेक्स जब जाच होती है उसमें जो है आरोपी से भी पूछना पड़ता है तो उसमें क्या कुछ हो सकता है ने कि बिल्कुल आपको बता दू कि सबसे मैं स्कूर्ण जो पुलिस मान कर चल लही है वो दिल्ली पुलिस को 18 अक्टूबर का सीची फुटेज मिला है इसमें सद्दा के कातिल जो आफताब के हाथ में एक पैक दिखाई दे रहा है पुलिस को सख है कि आफताब 18 अक्टूब नार्को पैस्टा को अपताब के सामने इक एक कर राग पलता हुआ नजर आ रहा है तो उमीद जताएज जा रहा है कि आने वाला जो समय है जो है जो है अई जो है डोली झाने ही दोनों आफताब की जो है एक खबूत जो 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 जाने में लगी हुई है इसके साथ ही अब पुलीस के अलादिकारी जो है आफ से जो है और कलाई से पुस्ताश करेंगे ताकि अवसें उनको पूरी तरीके से बरामच किया जाता हिए सबसेमेश्पूर् इस पुरे मामले में जो है जो जो सरथभ पुलिग्राम टेस्ट कराना चाहती है ताकि इन दोनों के जाच के बाद जो है ये महत्पूर सबूत जो है इनको जुटाने का काम किया जाता कि इसके साथ साथ पुलिस की यह भी मानकेशनी है क्योंकि मैं आपको बता जो कि इस तरीके से जो है नार्को होगा नार्को सक्षानग को बेयुत जो है इस पूलिट के आगे ने काक आग envision कर शक्रीज वह जो हुत पहूंकर ने फ़ाजांगेशनी है तो बड़ी कि दो आपको बताई शुरद्धा मरडर केस में आरोपी अफ्ताफ ने बड़ा खुलासा किया है उसने कुबूल किया है कि उसे खुस्से में आकर शुरद्धा का मरडर किया था